इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं electronics Verma. तो दोस्तों आज हम बात करेंगे ये जो फोर पिन का जो स्विच होता है, इसके अंदर देखिए चार पिनें होती है, तो ये काम किस तरीके से करता है। और मैं सर्किट डायग्राम के लिए मैंने यहाँ छः, इसको बोलते हैं micro switch. तो आपने देखा होगा ये डीवीडी के अंदर और अदर बहुत इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट में ये लगाए जाते हैं। तो ये फोर पिन होते हैं और इनका यूज कैसे करते हैं, और ये जब हम इसको प्रेस करते हैं तो इस तरीके से एलईडी हमारी ग्लो होती है। तो इसके कनेक्शन कैसे करेंगे हम? तो कनेक्शन करने के लिए देखिए पहले हम इस स्विच को समझ लेते हैं कि ये किस तरीके से बना हुआ है, उसके कनेक्शन हम कैसे कर, कर सकते हैं। तो देखिए इसके अंदर आप ये देखिए कि मैंने इसके अंदर जो ये वायर लगाई है दो, जब मैं इसको प्रेस करता हूँ तो ये अंदर से शॉर्ट हो जाती है और हमारी एलईडी ग्लो करने लग जाती है। तो ये दोस्तों मैंने जो ये वायर लगाई है दो, ये क्रॉस में क्यों लगाई है, ये मैंने आमने सामने क्यों नहीं लगाई? क्योंकि दोस्तों ये आमने सामने मैंने इसलिए नहीं लगाई है क्योंकि इसके अंदर क्या है कि आमने सामने हम इसलिए नहीं लगा सकते, ये जो स्विच है दोस्तों हमारा, ये पहले से ही यहाँ से यहाँ इस तरीके से शॉर्ट है और यहाँ से यहाँ पर इस तरीके से शॉर्ट है, इसलिए हम इसके आमने सामने कभी भी कनेक्शन नहीं लगा सकते क्योंकि ये पहले से ही शॉर्ट होता है हमारा। और जब हम बटन को प्रेस करते हैं तो ये वाली और ये वाली पिन शॉर्ट होती हैं और ये और ये पिन शॉर्ट होती है, या ऐसे क्रॉस में शॉर्ट होती है या ऐसे क्रॉस में शॉर्ट होती है। तो इसके कनेक्शन हम कभी भी आमने या सामने नहीं कर सकते। तो देखिए मैं आपको मल्टीमीटर से चेक कराता हूँ। ये देखिए मल्टीमीटर से जब मैं आमने सामने की पिनें दोनों चेक करूँगा तो ये कंटिन्यूटी बताएगी। देखिए ये हमारा जो आमने सामने का जो स्विच है ये पहले ही शॉर्ट है, तो इसलिए हम कभी भी इसका यूज करते हैं तो क्रॉस के अंदर यूज करते हैं। तो देखिए अगर हमें इस स्विच का यूज करना है तो हम किस तरीके से कनेक्शन कर सकते हैं। तो पहला मैंने आपको बताया कि ये वाली पिन आमने सामने जो होती है ये दोनों शॉर्ट होती है, तो यहाँ पर आप कभी भी आमने सामने कनेक्शन नहीं कर सकते क्योंकि ये पहले से ही शॉर्ट है और ये काम नहीं करेगा। तो कनेक्शन आप कैसे कर सकते हैं इस स्विच के, अगर आप अपने किसी भी प्रैक्टिकल के अंदर लगा रहे हैं या किसी भी कंपोनेंट के अंदर लगा रहे हैं तो इस चीज़ का यूज कैसे करते हैं और ये कैसे काम करता है। तो देखिए आप कनेक्शन करेंगे, या तो आपको यहाँ एक वायर या एक वायर यहाँ क्रॉस के अंदर, तब ये आपका स्विच काम करेगा, या एक वायर यहाँ या एक वायर यहाँ, ये भी क्रॉस के अंदर हो गया, तभी ये काम करेगा। अब नीचे वाले पे आ जाते हैं, या आपको एक वायर यहाँ और एक वायर यहाँ, तब ये आपका काम करेगा, या एक वायर यहाँ या एक वायर यहाँ, तब ये आपका काम करेगा। लेकिन अगर आपने आमने और सामने लगा दिया तो ये आपका स्विच काम नहीं करेगा। और अगर ये स्विच इस तरीके से शॉर्ट है इस तरीके से अगर ये स्विच शॉर्ट है तो आप चाहें तो एक वायर को यहाँ और एक वायर को यहाँ लगा सकते हैं, जैसे मैंने ये आपको बताया, क्योंकि ये स्विच मैंने आपको मीटर से चेक करके दिखाया दोस्तों, ये पहले ही हमारा आमने और सामने जो है वो शॉर्ट है, तो इसलिए ये जो स्विच है उस तरीके से काम नहीं करेगा। अब देखिए मैंने क्रॉस के अंदर जब वायर लगाई है तो मैं इसको जब ऐसे प्रेस करता हूँ तो हमारी एलईडी ग्लो होती है। तो दोस्तों मेरी वीडियो को बनाने का मकसद यही था कि आपको ये पता लगे ये स्विच कैसे काम कर सकता है और आप इसका कैसे यूज कर सकते हैं। तो कभी भी आप आमने सामने वायर लगाएंगे तो आपका ये स्विच काम नहीं करेगा, क्योंकि ये दोनों पिन पहले से ही शॉर्ट है। आप कभी भी इसमें लगाएं, या तो क्रॉस के अंदर लगाएं और या आगे वाली पिन पे या पीछे वाली पिन पे, कैसे भी लगा सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर काम सिर्फ दो ही पिन करती है, इसके अंदर चार पिन इसलिए बनाई गई है कि जब हम इसे किसी पीसीबी के अंदर असेंबल करें तो ये अच्छी तरीके से फिट हो जाए, तो इसलिए इसके अंदर चार पिन बनाई गई हैं। और या अगर हम चार पिन पीसीबी पे लगा देते हैं, कोई एक पिन हमारी ड्राई हो जाती है तो हमारी दो पिन हमेशा काम करती रहती है। तो ये स्विच इसी तरीके से काम करता है। इसकी चार पिन जो है सपोर्ट के लिए बनाई गई है, जो ये अच्छी तरीके से पीसीबी में फिट हो जाए। तो दोस्तों ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा।